नमस्कार दोस्तों मैं धर्विन वर्मा उनलाइन इस्टेडिवी डीके में आपका बहुत बहुत श्वागत करता हूँ है आज हम बाल विकास के कुछ ऐसे प्रशनों के बारे हम बात करेंगे जो की दो बार पूछे गए यानि कि सीटेट जो उसमों 2011 में पूछे गए हैं और 2015 में पूछे गए हैं ऐसे तेरा पुरसनों की बात हम करेंगे जिसके बारे मैं आपको पता होना चाहिए किस प्रकार के प्रशनों रिपिटेट हो रहे हैं तो उन्हीं के बारे हम बात करेंगे सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक करना है सेर करना है और चेनल को सस्क्राइब कर लेना है तो सुरुवात करते हैं आज का पहला प्रशने हमारा वाई गोजसिकी के नुसार किसी सब्दकार्थ यहाँ पर देखें बार-बार नहीं बताऊंगा या फिर सामाजिक सांसिक्रतिक संदर्ब में उपच्ता है यदि आपको पता होगा कि वाई गोजसिकी ने कौन सा सिद्धान्त दिया है तो यहाँ पर आप आसानी सा आंसर लगा सकते हैं इनोंने सामाजिक विकास का सिद्धान्त दिया था और ये कहां के रहने वाले थे तो ये रूस के रहने वाले थे राइट आंसर आपके सामने होगा यदि आपको पता होगा कि इन्होंने कौन सा सित्धान दिया था राइट आंसर होगा सामाजिक सांसक्रतिक संधर्ब में उपचता है ये वाईगत्सिकी के नुसार किस सब्दे का जो अर्थ होता है वो सामजिक सांसेक्रतिक संधर्ब से उपचता है यहाँ पर फोर्त वाला विकल्पे आपका सही होगा चलिए यहाँ प्रशन तो आपने कहीं न कहीं पड़ा होगा कथन कि भासा सीखने की छमता जन्मजात होता है यहाँ कथन या फिर यहाँ विचार किसका है दो बार पूछा गया है ग्यारा और पंद्रा में चोमसिकी का है थोंडाइक का है सकिनर का है पावलाव का है सभी को इसका आंसर पता है जड़तर यहाँ पर जो दिया गया कथन है यह किसका है चौमसिकी का कथन है भासा अर्जन और भासा अधिगम में अंतर का अधार नहीं है प्रशन को ध्यान से पढ़ना है उसके बाद आपको आंसर देना है भासा अर्जन और भासा अधिगम में अंतर का अधार कौन सा नहीं है सांसक्रतिकता है, कुशलता है, श्वाभाविकता है या फिर सहजता है ये भी 11 और 15 में पूछा गया प्रशने है सीटेट में और तेरा प्रशने से आजाएंगे तो आप उसमें केते नंबर ला सकते हैं तो अगला प्रशने हमारा बच्चों में सरजनात्मक अभिव्यक्ति का विकास करने के लिए सरोस्रेष्ट विधी के बारे में आपको बताना है ये भी 11 और 12 में पूछा गया प्रशने है पड़ी गई कहानी को संचेप में लिखना भुकंप आने पर जो तबाही हुई उसके बारे में अपने अनुभव लिखना दो दिन के अवकास के लिए पत्र लिखवाना या फिर मेरा आदर्श विध्याले पर निबंद लिखवाना यहाँ पर देखे बच्चों में सजनात्मक अभिवक्ति का विकास करने के लिए सरुसेष्ट विधी के बारे में पूछा गया है तो राइट आंसर आपका क्या होगा भुकंप आने पर जो तबाही हुई उसके बारे में अपने अनुभव लिखना सेकंड वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रस्ट आगमन विधी में हम बढ़ते हैं जो आगमन विधी हैं उसमें हम किस और बढ़ते हैं भासा से व्याकरन के और बढ़ते हैं व्याकरन से भासा के और बढ़ते हैं नियम से उधारन की ओर बढ़ते हैं या फिर उधारन से नियम की ओर बढ़ते हैं इंपोटेंट हैं एक्जाम में पूछा जाता है आगमन या फिर निगमन विदी से यहां पर आगमन विदी से पूछा गया है तो आपका राइट अंसर होगा उधारन की ओर जो आगमन विदी में नियम से उधारन की और बढ़ा जाता है और आगमन विदी में उधारन से नियम की और बढ़ा जाता है तो यहाँ पर फोर्त वाला विकल्पे आपका सही होगा व्याकरन सिक्षन के संधर्ब में कौन सा कथन सही? कुन सा कथन सही है आपको बताना है आपका यहां पर राइट आंसर होगा कि बच्चे परीवेस में उपलब्द भासिक प्रियोगों के अधार पर श्वियम भासा के नियम बनाने की छमता रखते हैं पर तीसरा वाला विकल्पे सही होगा यहां जो कथन है या फिर विकल्पे ह रखते हैं बलकि सेक्षिक इस्तर पर भी अधिक बुद्धीमान होते हैं अधिक परिस्रमी होते हैं अधिक अंक प्राप्त करते हैं और फिर अधिक रशनात्मक होते हैं यहां पर आपको बताना है कि दो भाशा बोलने वाले बच्ची ना केवल अन्य भाशाओं पर वहाद प्रस्न निमलखित वाक्यो में रिक्त wax के लिए उप्युक्त सब्दो वाला विखलप चुनिंएं यहाँ पर दीखे प्रस्न को काटने का भरपूर परियास किया जाना चाहिए यहाँ पर देखे रिक्तिस्तान पर किया आएगा ने चारो विकल्पों के माध्यम से आपको बताना है तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा कि घर में बोली जाने वाली समुदाई के बीच और पडोसी की भासाओं तथ पर्पोलियो हो सकता है भासा का पर्पोलियो हो सकता है यह भी 11 और 15 में पूछा गया प्रशन है प्रपत्रों का आकरशक संग्रा परियोजना कार्यों का संगठित संग्रा प्रपत्रों का संग्रा या फिर प्रपत्रों का संग्रा प्रपत्रों का संग्रा प्रपत्रों का स योड़ते चलिएगा, हम आगे बढ़ेंगे अगला पुरसनी हमारा, कि आकलन एक सतत्प्रक्रीय है, इसका प्रात्मिक उद्देशी यहां पर आपको इसका प्रात्मिक उद्देशी बताना है क्या होगा, प्रविधी पाथ्ठी पुष्थक, सिक्छक और विध्यार्ती में स सुधार की प्रती पुष्टी विसेवस्तू सिक्षण पाठी समगरी और प्रसिक्षण में सुधार की प्रती पुष्टी और चोथा विकल्पे आपका विसेवस्तू पाठी पुष्टक सिक्षक और कर्च्छा में सुधार का समर्थनिया पर आकलन एवन सतक पक्रिया है इसक समर्द बाल साहिति का सबसे महतपून उद्देशी पूशा गया है नेतिक मुल्यों का विकास भासा सनरचना का विकास या फिर स्रजनात्मक भासा प्रियोग का विकास तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा भासा सनरचना का विकास याद रखेगा समर्द बाल साहिति का जो सबसे महत्पून उद्दिश होता है यह भासा सनरचना का विकास होता यहाँ पर सेकन वाला विकल्पे आपका सही होगा अगला प्रस्ण उच्च प्रात्मे किस्तर पर हिंदी सीखने सिखाने की प्रक्रिया में किसकी महत्पून भूमिका नहीं अब भ्यास पत्र की प्रस्ण पत्र की संचार माध्यम की या फिर पाठ्य पुस्तक की तो यहाँ पर जिसकी महत्पून भूमिका नहीं है हिंदी सीखने सिखाने में उच्च प्रात्मी किस्तर पर तो वो रहेगा आपका प्रस्ण पत्र याद रखेगा प्रस्ण पत्र की यह पर महत्तपूर्ण भूमिका नहीं होती है उच्छ प्रात्मिक इस तर पर हिंदी सिखने सिखाने की प्रकरिया में राइट आंसर आपको यहां पर सेकन वाला होगा चलिए अंतिम प्रस्ट यहां पर देखे तेरवा प्रस्ट आप जोड़ेंगे तो यह तेरवा प्रस्ट है प्रात्मे के स्तर पर आप किस तरह का बाल साहित्ती उचित समझते हैं, यहाँ पर देखिए अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो लाइक करना है, जितने भी आपके पास गुरूफ है, और चेनल को सब्सक्राइब कर लेना है, यह तीनों कारे आपने फटा- रिस्पोनसमी मिला तो, तो यहाँ पर प्रात्मे के स्तर पर आप किस तरह का बाल साहित्ती उचित समझते हैं, केवल कहानिया, एसा साहित्य जो प्रशिद्य साहित्य कारो द्वरा लिखा गया हो, एसा साहित्य जिसमें सब्दो और घटनाओं का दोराओं हो यापिल केवल कविताएं यहाँ पर देखे प्राथ में किस तर पर पूछा गया है कि आप किस तरह का बाल साहिते उचित समझते हैं आपका राइट आंसर होगा एसा साहिते जिसमें सब दो और गटनाओं का दो रहा हो यहाँ पर तीसरा वाला होता है आज का वीडियो आपको कैसा लगा आपको कमेंसर के माद देम से बताना है ऐसा ही और इंटरेस्टिंग वीडियो चीए तो आप हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं जल्द ही एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे जबते के लिए धन्यवाद